नमश्कार दोस्तों, बोल्ट स्काय में आपका स्वागत करती हूँ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन योग आसनों के बारे में जिनको करने से अगर आपका कूबर निकला हुआ है तो वो ठीक हो जाएगा सबसे पहला आसन है भुजंग आसन इस आसन को करने के लिए पेट के बर लेट जाएए और पैरों को सीधा फैला दीजेए अपने हातों को कंधे के नीचे जमीन पर रखेए और माथे को जमीन से छूने दीजेए फिर शरीर को धीला करिए और धीरे-धीरे माथे को जितना हो सके उपर की ओर ले जाएए अब अपनी हातों को सीधा करिए और फिर से सारी क्रियाएं डिसेंडिंग सीक्विंस में कीजे लेकिं ध्यान रहे पीट पर ज्यादा खिचाफ ना रहे इस आसन को करने से आप जल्द ही कूबर से छुटकारा पास सकते हैं दूसरा आसन है धनुरासन सबसे पहले पेट के बल सीधा लेट जाईए और अपने पैरों को उपर की और उठाईए फिर अपने हातों को उपर की और उठा कर पैर को पकड़िये लेकिन याद रहे जब आप पकड़ें तो हातों के अंगूठे पैरों के तल्वों की तरफ रखें और उंगलियां पेरों के पंजे पर रखे इस आसन को नियमित रूप से करने से आपको कूबर से छुटकारा मिल जाता है तीसरा आसन है सेतु आसन हाथों के सहारे पेरों को सामने की ओर फैला कर बैठ जाएं और हाथ सीधा होना चाहिए फिर पूरे शरीर को उपर उठाइए और सर को पीछे की ओर जुकाइए लेकिन याद रहे पेरों की एडियां जमीन से चिपकी हुई हो इस आसन को करने से भी आपका कूबर दूर हो जाएगा कूबर लोगों में कॉन्फिटेंस को कम कर देता है साथ में कई प्रकार की विमारियों को भी पैदा कर देता है यदि उठते बैठते समय पॉस्टर का ध्यान रखा जाए और कुछ योगी क्रियाओं का अभ्यास नियमित रूप से किया जाए तो बोडी पॉस्टर सुधारा जा सकता है तो इस तरह आप इन योगासनों को करके अपनी कूबर की समस्या को ठीक कर सकते हैं इस वीडियो में फिल हाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसे ही योगासनों के साथ तब तक के लिए देखते रहे बोल सकाए